आपको ऐसा महसूस करने की जरूरत नहीं है कि आज आपका दिन है, आपको बस कार्य इस प्रकार से करना है कि लगना चाहिए कि आज आप ही का दिन है। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel S4G Study4Goals पे मैं Subhash Verma आप सभी लोग का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम डॉक्टर बी एन ओहदार सर द्वारा रचित और खोरठा साहित्यिक निबंध पुस्तक में प्रकाशित खोरठा निबंध फूल कर परब सरहुल और तकर प्रासंगिकता से संबंधित न सिर्फ बेसिक नोट्स बल्कि इस निबंध से संबंधित 30 प्लस महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर देखेंगे जो आगामी JSSC CGL exam point of view से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगा। और साथ ही साथ नगरपालिका सेवा, JSSC CGL विशिष्ट योग्यता, औद्योगिक प्रशिक्षण और टीचर रिलेटेड जॉब के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होगा। अब देर न करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक जरूरी जानकारी दे दूं कि अगर आपने मार्केट में अवेलेबल तमाम पुस्तकें और तमाम यूट्यूब चैनलों के माध्यम से अगर आपने पेपर 2 खोरठा की प्रिपरेशन लगभग 70% भी कंप्लीट कर लिया है S4G Study4Goals के कंप्लीट खोरठा कोर्स के माध्यम से भी, तो आपके लिए एक बेहतरीन कोर्स S4G Study4Goals के ऐप पे अवेलेबल है, जिसका नाम है 50 plus Khortha full length test targeting paper 2 JSSC CGL नगरपालिका सेवा, जेएसएससी विशेष योग्यता, औद्योगिक प्रशिक्षण और टीचर। अब दोस्तों इसमें आपको प्रीवियस ईयर के साथ साथ सेक्शनल टेस्ट के साथ साथ फुल लेंथ खोरठा टेस्ट भी मिल जाता है। और इस कोर्स में 11 खोरठा के फुल लेंथ टेस्ट अपडेट कर दिए गए हैं 100-100 प्रश्न वाले। और आप जब इस कोर्स को आप 199 में परचेज करोगे तो यही मान के परचेज करना कि 11 जो यह फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट हमको दे दी गई है, इसी का प्राइस 199 और बाकी के जो आगामी 30 प्रैक्टिस सेट आएंगे वह S4G Study4Goals के तरफ से मुफ्त की भेंट होगी। ठीक है, अब देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया कि यह जो फूल कर परब सरहुल तकर प्रासंगिकता निबंध है, इसको डॉक्टर बी एन ओहदार सर ने लिखा और ये खोरठा साहित्यिक निबंध पुस्तक में प्रकाशित है। अब इस वीडियो का, यह वीडियो पार्ट 2 है। अब इस वीडियो का जो पार्ट 1 आया था, जिसमें मैंने फूल कर परब सरहुल तकर प्रासंगिकता जो यह निबंध है, इससे संबंधित आपको चीज़ें बताई थी। इसमें आपको बेसिक नोट्स भी दिया था और इस निबंध को लाइन बाय लाइन मैंने पढ़ाया था। और उस वीडियो में मैंने आपको खोरठा साहित्यिक निबंध और डॉक्टर बी एन ओहदार सर से संबंधित तमाम जानकारी दी थी बेसिक नोट्स के माध्यम से, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थी। आज के इस वीडियो में हम इस निबंध से संबंधित कुछ बेसिक नोट्स देखेंगे जो उसी वीडियो पे आधारित है। जब हमने लाइन बाय लाइन पढ़ा तो वहाँ से कुछ कंक्रीट नोट्स निकला, उस नोट्स को इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे और उसके बाद 30 वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर भी करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है दोस्तों कि जो झारखंडी क्षेत्र है, यहाँ पे जो सरहुल मनाया जाता है बहुत ही धूमधाम से, यह मर्यादा के साथ साथ सीमाबद्धता का पर्व है। और जो सरना है, जिसे विभिन्न नामों से जाहिर, जाड़कोर, देसावली अलग अलग जनजातियों में जाना जाता है, वह इसी सीमाबद्धता का प्रत्यक्ष चिन्ह का परिणाम ही है। इस बात को मैंने जब मैंने लाइन बाय लाइन कहानी पढ़ाया था तो आपको समझाया था। अब दोस्तों यह जो निबंध है, इसमें दो तरह के सभ्यताओं का जिक्र है, एक नदी घाटी सभ्यता और एक अरण्य संस्कृति सभ्यता। ठीक है, अब दोस्तों अरण्य सभ्यता संस्कृति जो है, यह बोन पहाड़ यानी कि जंगल झाड़, जंगल पहाड़ों में जो संस्कृति विकसित हुई उस संस्कृति को अरण्य सभ्यता संस्कृति कहा गया है। और वैसी संस्कृति या सभ्यता जो नदी घाटी या समुद्र के किनारे विकसित हुई उसे नदी घाटी सभ्यता कहा गया लेखक के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट है कि इसी निबंध में दोस्तों आपको बताया गया झारखंड क्षेत्र के बारे में कि झारखंड जो है बोन पहाड़ झाड़ जंगल से भरल और छेकायल भूखंड है, यानी कि जो झारखंड है वह जंगल पहाड़ों से घिरा और झाड़ियों से भरा हुआ भूखंड है, यानी कि झारखंड भी जो अरण्य सभ्यता संस्कृति का एक एग्जाम्पल है। अब आगे दोस्तों कुछ कंपेरिजन दिए गए इस निबंध में जो कि आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों कि इसी निबंध में एक मुंडारी गीत का जिक्र है जो है सेन ते सुसुन कजी गे दुरुंग तिबी थबिड़ी दुमांग सड़ी, जिसका अर्थ होता है दोस्तों कि चलना ही नाच है, बातचीत ही गाना है और ताली बजाना ही इस प्रकार से प्रतीत होता है जैसे मांदर बजाया जा रहा है। इसको भी आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है कि इस निबंध में झारखंड के कुछ प्रमुख पर्वों का जिक्र था जिसमें थे सरहुल, करम, सोहराय, टुसु भादु, जतरा और सेंद्रा। इसको आप देख लीजिएगा, झारखंड जी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों इस निबंध में सरहुल से संबंधित विभिन्न जानकारियाँ दी गई हैं कि किस प्रकार से सरहुल अस्तित्व में आया, सरहुल किस प्रकार से मनाया जाना शुरू किया गया। तो उसी प्रकार की जानकारियों में सरहुल के जो है, सरहुल के निर्माण में जो है इस प्रकार से बताया गया है कि सरहुल दो शब्दों के मेल से बना है, जो है सरई और फूल। इसका अर्थ भी बताया गया है कि इसका अर्थ है सरई फूल का पर्व, जो कि आप निबंध पढ़िएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। फिलहाल हम देखते हैं कि इस निबंध में जो है सरहुल पर्व के अन्य नामों के बारे में बताया गया कि सरहुल को अन्य अन्य जनजातियों में किस नाम से जाना जाता है, अन्य अन्य भाषाओं में किस नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों सरहुल को मुंडारी भाषा में बा परब के नाम से जाना जाता है। न सिर्फ इस निबंध पॉइंट ऑफ व्यू से बल्कि झारखंड जी के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये जानकारियाँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मुंडारी भाषा में सरहुल को बा परब कहा जाता है। अब यहाँ बा का अर्थ हम देखें तो बा का अर्थ हो जाएगा फूल और पोरब का अर्थ पोर। अगर इसका अर्थ निकालने की हम कोशिश करें तो इसका अर्थ होगा फूलों का पर्व या नए फूलों पत्तों का पर्व। उसी प्रकार से दोस्तों खड़िया भाषा में सरहुल को जाड़कोर कहा जाता है। इसका अगर हम संधि विच्छेद करने की कोशिश करें तो हो जाएगा जाड़ जाड़ जोड़ एकोर, यानी कि जाड़ का अगर हम अर्थ देखें तो जाड़ का अर्थ होगा बीज, खोरठा में कहें तो गोटा, और एकोर का अर्थ होगा प्रक्रिया, यानी कि इसके अर्थ हम समझने की कोशिश करें जाड़कोर का तो वह होगा बीज बनने का उता सुता, यानी कि बीज बनने का प्रक्रिया, उता सुता खोरठा वर्ड है। अब दोस्तों जो कुड़ुक भाषा है उरांवों की, इसमें जो है सरहुल को खद्दी कहा जाता है और खद्दी का जो अर्थ होता है वह फूल पत्ती होता है, फूल पत्ते। अब दोस्तों संथाली में सरहुल को बाहा कहा जाता है और बाहा का अगेन अर्थ होता है फूल, यानी कि फूल का पर्व है सरहुल। विभिन्न जनजातियों और मूलवासियों की अगर आप भाषाओं में देखें तो सरहुल का घुमा फिमा का मतलब यही होता है फूल पत्ती और फलों का पर्व। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि सरहुल जो पर्व है वह प्रत्येक वर्ष चैत बैसाख, ये हिंदी महीना में कहें तो चैत बैसाख, अंग्रेजी में मार्च अप्रैल के दौरान प्रत्येक वर्ष पूरे झारखंड में बहुत ही धूमधाम और उल्लास से मनाया जाता है। इसको आप ध्यान में रखिएगा, चैत बैसाख, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सरहुल के दौरान क्या जिक्र किया गया है कि सरहुल जो होता है वह सरना स्थान पे मनाया जाता है। किसके द्वारा? पाहन के द्वारा पूजा किया जाता है। सरना स्थल पे गाँव का जो पाहन होता है उसके द्वारा सरहुल में सरना स्थल में जो है पूजा किया जाता है। अब इस पूजा के बदले उसे कुछ जमीन जायदाद दी जाती है गांव वालों के द्वारा, पूरे समाज के द्वारा, सर समाज के तौर पे, जिस जमीन को क्या कहा जाता है? पनही जमीन, ठीक है। इसका संदर्भ उरांव जनजाति आप देख सकते हैं, इसको आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद दोस्तों इस निबंध में जिक्र है कि सरना को अलग अलग भाषाओं में अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे कि हम कुछ प्रमुख जो है भाषाएं उनका जिक्र करें तो जैसे मुंडारी में है सरना को जायरा या जाहिर का नाम से जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है पवित्र वन खंड।
उसी प्रकार हो में दोस्तों इसे देसावली कहा जाता है, जिसका अगेन अर्थ होता है पवित्र पवित्र वनखंड। और खड़िया में जो है सरना को जाड़कोर कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है बीज बनने के उत्ता सुत्ता का ठाव, यानी कि बीज बनने के प्रक्रिया का स्थान। अब दोस्तों इसको आप सरना को समझिए। सरना वह स्थल है गांव के किनारे या गांव के बाहर वैसा स्थल है जहाँ पे सरई यानी कि सखुआ या कुछ अन्य जैसे महुआ हुआ कुछ, लेकिन ज़्यादातर वहाँ सखुआ के गाछ होता है। वह संरक्षित कुछ छोटी मतलब कि जंगल होती है जहाँ पे वृक्षों को मतलब संरक्षित किया जाता है, वहाँ पे काटा नहीं जाता है और उस स्थान पे प्रत्येक वर्ष जो है सरहुल पूजा मनाया जाता है। उसी स्थान को सरा सरना ठाव कहा जाता है, यानी सरना कहा जाता है, जहाँ पे पान पूजा करता है करता है। और उसी स्थान वह जो सरना स्थान है उसको मुंडारी में जायरा, हो में देसावली और खड़िया में जाड़कोर कहा जाता है। इतना आपका क्लियर हो गया I hope. उसके बाद दोस्तों इस निबंध में ईशोपनिषद का एक श्लोक यानी कि ईशोपनिषद का प्रथम श्लोक का जिक्र है, जो कि है ईशावास्यम इधर सर्वमास्कित जगत्या जगत तेन तेतकिन भुजिता मार्गत कैसे धना, जिसका अर्थ होता है दोस्तों कि यह जो समस्त सृष्टि है यह परमात्मा से व्याप्त है, उसका उपयोग जो है इस सृष्टि के में उपलब्ध चीज़ों का जो उपयोग है उसे आप अपने आवश्यकता अनुसार करना है, सब मेरा का भाव नहीं करना है, संग्रहण पे ज़्यादा फोकस नहीं करना है, त्याग भावना के साथ भोग करना है, सब ईश्वर का इस बात का ध्यान में रखना है। यानी कि enjoy everything but claim nothing, it's all full of God, related with God, सब भगवान का है, ठीक है। इसका आपको ध्यान में रखना है, धन का लालच नहीं करना है, दूसरे के धन का लालच नहीं करना है, ये सब चीज़ें जो इसके माध्यम से सिखाया। तन त्यन भुजता गांधी जी भी बोला करते थे, ठीक है। उसके बाद अब नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट कि सरहुल पूजा के नेक चार तीन खेड़ी तीन खंडों में हुए। अब दोस्तों इस निबंध में सरहुल पूजा का जो नेक चार है उसको मनाने की जो प्रक्रिया है, जो किस प्रकार से दिनों में अलग अलग दिनों में अलग अलग प्रकार के नेक किया जाते हैं, इसका जिक्र इस निबंध में है। जिसमें से आपको बताया गया कि सरहुल पूजा का जो नेक चार है उसको तीन खंडी में बटल बांटा गया। इसमें पहला जो खंड है वह है रूसा या बांगरी। रूसा या जो बांगरी होता है यह पहला दिन होता है सरहुल पूजा का, जिस दिन क्या होता है गुणायत जो होता है पाहन के कहने पे जो है पाहन एक कोई पार्टिकुलर दिन फिक्स करता है जिस दिन को रूसा या बांगरी कहता है। इस दिन का अनाउंसमेंट कौन करता है, गुणायत करता है, यानी कि गाँव का जो है संदेशवाहक करता है। और उसके बाद यह जो दिन होता है दोस्तों, यह इस दिन को सरहुल पूजा का तैयारी दिन भी कहा जाता है। इस दिन घर की सफाई की जाती है और मेनली यह जो रूसा या बांगरी वाला दिन होता है इस दिन इस दिन को छुट्टी वाले दिन के तौर पर जान सकते हैं। और इस दिन जो है खास करके कृषि कार्य करना निषेध होता है, मतलब कि खेत पटाना हो गया, खेत जोतना हो गया, इस प्रकार की चीज़ें निषेध होती है। उसके बाद दूसरा जो दिन होता है इस नेक का, रूसा का अगले वाले दिन, उस दिन को सरना पूजा दिन कहा जाता है। और इस दिन जो है सरना में, सरना स्थान पे जो है पाहन पूजा करता है। और इसी दिन जो है पाहन जो है नेचुरल चीज़ों को देखते हुए उसका अंदाज़ा लगाते हुए जो है वर्षा हानि, लाभ, पैदावार आदि से संबंधित जो है भविष्यवाणियाँ करता है। इससे संबंधित मैं डिटेल आपको एमसीक्यू जब कराऊंगा तब बताऊंगा। उसके बाद जो तीसरा दिन होता है वह फुलकोसी के नाम से जाना जाता है।
और यह जो है सरहुल पूजा का नेक चार का तीसरा दिन होता है और इस दिन जो है जो प्रकार की जो नेक की जाती है उससे जो है पाहन और सरहुल के प्रति लोक आस्था का, लोक जीवन का आस्था का पता चलता है। इस प्रकार की जो रीति की जाती है, यानी कि इस दिन क्या किया जाता है तो पाहन और पहनान के द्वारा पूरा गांव घूमा जाता है। इस दिन पाहन पहनान जो होते हैं वह हर एक किसान के दूरा यानी कि हर एक किसान के बरामदे में घर तक जाते हैं और वहाँ पे सरई फूल यानी कि जो सकुआ का फूल होता है उसे खोस देते हैं। उसके बाद जिस दौरान वो उनके घर जाते हैं वहाँ पे जो गांव वाले होते हैं उनके आदत सरकार से इज्जत स्वरूप उनको बैठाते हैं, खटिया बैठा के या जो भी अवेलेबल चीज़ें उस पर आदर स्वरूप उनको बैठाते हैं। घर की जो प्रमुख औरत होती है उनका पैर धोती है थारा में रख के, उस, उस जो, जो पानी होता है जो उनका पैर धोने के बाद बचता है उसे अपना घर के छान पे यानी कि घर के छप्पर पे छत पे फेंकती है, यह सोचते हुए कि सब कुछ शुभ शुभ होगा और शुभ का मतलब शुभ की परिकल्पना करती है इस प्रकार की जो है। और इससे मतलब यह जो फुलखोसी वाले दिन संपन्न किया जाता है, तो इसको आप ध्यान में रखें। बाकी डिटेल में मैंने जो पार्ट वन इसका वीडियो जब लाइन बाय लाइन इस निबंध को पढ़ा उसमें बताया हुआ, उसको देख लीजिएगा जरूर। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों कि झारखंड के दक्षिणी हिस्से में सरहुल पंद्रह दिन पहले प्रभावी हो जाने के कारण जो है सरहुल वहाँ पे चैत महीने में मनाया जाता है। अब दोस्तों आप सभी जानते हैं कि झारखंड की जो वर्षा है वह मानसून पर निर्भर करता है। अब झारखंड का जो दक्षिणी क्षेत्र है वहाँ मानसून पंद्रह दिन पहले प्रभावी हो जाता है, तो उससे क्या होता है कि देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सरहुल पूजा, अब इन क्षेत्रों में क्या होता है कि इस दौरान चैत के दौरान जो है सरई यानी कि जो साल यानी कि सखुआ का जो फूल होता है वह खिल चुका होता है। तो इस दौरान क्या है कि वहाँ पे वो जो पूजा होता है सरहुल पूजा, वहाँ पे सरई का फूल चढ़ाने की जो है रीति है। अब दोस्तों इस वजह से जो है उस एरिया में होने वाले सरहुल को फूल सरहुल कहा जाता है। और यह कब मनाया जा रहा है? चैत महीने में मनाया जा रहा है। और ये क्यों मनाया जा रहा है? तो यहाँ पे जो है दक्षिणी हिस्से में झारखंड के जो मानसून है वह पंद्रह दिन पहले प्रभावी हो गया है। तो इन बातों को ध्यान रखें। इसी प्रकार से दोस्तों क्या होता है कि झारखंड का जो उत्तरी क्षेत्र है, चूँकि दक्षिणी क्षेत्र में पंद्रह दिन पहले मानसून हो गया है तो ऑब्वियसली उत्तरी क्षेत्र में मानसून जो है पंद्रह दिन बाद प्रभावी हो रहा है। अब दोस्तों इस वजह से क्या होता है कि इधर जो सरहुल मनाया जाता है वह सरहुल थोड़ा सा आगे बढ़ जाता है, चैत के बाद बैसाख आ जाता है। अब इस एरिया में जो है सरहुल बैसाख के महीने में मनाया जाता है क्योंकि पंद्रह दिन बीत चुका है। और इस वजह से क्या होता है कि तब तक इस क्षेत्र में जो सरहुल का फल भी आ चुका होता है। तो सरहुल इस दौरान क्या होता है कि यहाँ पे जो पूजा होता है सरहुल का, उसमें फल चढ़ाने की जो है नियम रीति है। तो उस वजह से इस क्षेत्र के जो सरहुल को क्या कहा जाता है, फर सरहुल। फर का मतलब होता है, फर खोटा वर्ड है, फर का मतलब होता है फल, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, फल सरहुल और फूल सरहुल के बीच में आप जो डिफरेंस है एकदम ध्यान में रखिएगा। तो आपको इतना रहे, फल मतलब बैसाख यानी कि देर से, फूल मतलब चैत यानी कि पहले, ठीक है। और फूल मतलब कि दक्षिणी झारखंड का दक्षिणी भाग रांची के नीचे, ठीक है। और फल मतलब झारखंड का उत्तरी भाग यानी कि रांची से ऊपर। तो इस बात से इस प्रकार से आप ध्यान में रख सकते हैं। अगर आपको मेरा समझाने का तरीका पसंद आता है तो आप इंस्टाग्राम पे S B underscore Subhash Verma user name के माध्यम से मेरे साथ जुड़ के जो मेरे साथ संबंधित चीज़ें या मेरे वीडियो से संबंधित जानकारियाँ प्रदान प्रदान कर सकते हैं या मुझे करेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है कि इस निबंध में झारखंड क्षेत्र में जो है दो प्रकार के धान की खेती के बारे में जिक्र किया गया कि झारखंड में दो प्रकार से धान की खेती की जाती है। पहला जो मतलब प्रकार है वह है बाग और दूसरा जो प्रकार है वह रोपनी। अब इससे संबंधित चीज़ें मैंने पहले ही बताया हुआ है, लेकिन नेक्स्ट पॉइंट आप देख लीजिए कि दोस्तों यहाँ जो है कि आषाढ़ यानी कि आषाढ़ महीना में जो है होने वाला, अब देखिए आषाढ़ महीना में भी एक रूसा होता है, ठीक है, आपने पहले एक रूसा देखा रूसा बांगुरी, इसी प्रकार से अब आषाढ़ महीने में जब दिन बीतता है तो एक रूसा होता है और इस रूसा को हरिहरी रूसा कहा जाता है। और इसी माना जाता है कि इसी रूसा के बाद जो है दोनों पहर से, से जो है काम करने का प्रक्रिया शुरू हो जाता है। इससे पहले आपने पढ़ा होगा उस निबंध में कि सरहुल पूजा जब होता है तो उसके बाद से जो है एक ही पहर काम करने की प्रथा शुरू हो जाती है कि आपसे एक ही पहर काम किया जाएगा, क्योंकि गर्मी का दिन आ गया होता है और उतना काम भी नहीं होता उस दौरान। लेकिन जब आषाढ़ी रूसा होता है दोस्तों उसके बाद दोनों पहर कार्य करने की शुरुआत हो जाती है, क्योंकि आषाढ़ के बाद किसानों के लिए काम बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि आषाढ़ के बाद उसके बाद धीरे धीरे दिन बढ़ेंगे तो सावन आएगा, सावन के बाद भादो आएगा। और आप सभी जानते हैं कि सावन और भादो में धान की किस प्रकार से जो है बहुत प्रकार से मतलब बहुत मेहनत वाली काम होती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आप देखते हैं दोस्तों बननभी। बननभी का जिक्र है तो बननभी एक प्रकार की प्रक्रिया है, मतलब एक प्रकार का रीति है। आप समझिए बननभी किसे कहा जाता है। धान रोपनी घड़ी गाँव एक मुद किसान और पाहन किसान पहिल बान गाढ़े तकर पेचू दोसर तेसर किसान धान रोपत, एकरा बननभी कहा जाता है। मैं जानबूझ के यहाँ पे खोरठा में लिखा हूँ क्योंकि एज इट इसी प्रकार से आपको प्रश्न एग्जामिनेशन में देखने को मिल सकता है। अब देखिए धान रोपने के समय, धान रोपने के समय गांव के मुख्य किसान या पाहन के द्वारा क्या होता है कि सबसे पहले जो है धान की जो बिहन होती है उसका मतलब गाड़ा जाता है, यानी कि रोपा जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है गांव के दूसरे किसान लगाते हैं और उसी प्रक्रिया को बननभी कहा जाता है, या हमारे घर तरफ इसे बनखोसी कहा जाता है। इस दौरान जो है गांव में जो खस्सी वगैरह कटता है, तो इस बात का ध्यान रख सकते हैं, लेकिन उतना डिटेल नहीं जाना है यहाँ पे, इस निबंध में इतना ही जिक्र है बननभी के बारे में, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों कि लेखक ने इस निबंध में जो है परमाणु संकट से भी बड़ा संकट पर्यावरण संकट को यानी कि इन्वायरमेंटल क्राइसिस को माना है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद इस निबंध में एक चीनी कोट्स यानी कि चीनी स्लोगन, चाइनीज स्लोगन का जिक्र है, जो है कि if you if you plan for one year plant rice, if you plan for ten year plant trees, but if you plan for hundreds of year educate the people. कह रहा है कि अगर आप एक साल के लिए प्लान करते हैं तो प्लांट राइस यानी कि धान लगाएं, चावल लगाएं, लेकिन अगर आप दस साल के लिए प्लान कर रहे हैं तो आप मतलब पौधे पौधे ट्रीज मीन्स पेड़ लगाएं, ठीक है, ताकि वो ज़्यादा दिन तक चले। लेकिन आप चाहते हैं कि हंड्रेड्स ऑफ ईयर, अगर आप सौ सालों के लिए प्लान कर रहे हैं तो लोगों को शिक्षित करें, उनको समाज के बारे में जानकारी दें, पेड़ पौधों का महत्व समझाएं, पर्यावरण के जानकारी दें, ठीक है, उसको हेल्थ एजुकेशन का जानकारी दें। अभी ओ माय गॉड टू एक बहुत बढ़िया फिल्म आया था अक्षय कुमार का, पंकज त्रिपाठी का, उसे देख लीजिएगा, बहुत ऐसी चीज़ें सामाजिक चीज़ें उसमें बताई गई है।
इसका है खोरठा में जो रूपांतरण भी किया गया है डॉक्टर बी एन ओहदार सर द्वारा, जो कि मैं एमसीक्यू के दौरान आपको कराऊंगा, तो यहाँ पे रिपीट न करते हुए मैं इसको यहाँ पे स्किप करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ तक अब बीत चुका है लगभग 15 मिनट और हमने पूरा जो नोट्स था कुछ निचोड़, बेसिक नोट्स निचोड़ देख लिया है इससे संबंधित। अब इस निबंध से बनने वाले कुछ हम महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देख लेते हैं, जो संख्या में 30 है, लेकिन जल्दी जल्दी ही हम कर लेंगे और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो सभी प्रश्नों को आप एक बार जरूर देखें और गो थ्रू है। इसका पीडीएफ आपको कल शाम तक S4G Study4Goals के टेलीग्राम और S4G Study4Goals के जो पेड व्हाट्सएप ग्रुप है उनमें मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए वस्तुनिष्ठ खोरठा निबंध फूल कर परब सरहुल और तकर प्रासंगिकता, इससे संबंध हम एमसीक्यू देखने वाले हैं। पहला प्रश्न क्या है कि फूल कर परब सरहुल और तकर प्रासंगिकता निबंध कर लिखवैया के लागत, या जो निबंध है इसको, इसके लेखक कौन है। मैं नोट्स पढ़ाने के दौरान दो बार बोल चुका हूँ, ठीक है। अब ऑप्शन है डॉक्टर ए के झा, डॉक्टर विनोद कुमार, डॉक्टर बी एन ओहदार या कोई नहीं, ठीक है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा option number C, doctor B N Ohdar sir. इनसे संबंधित तमाम जानकारियाँ, इनका जन्म, इनके माता पिता, इनके कार्य, इनका विचार, इनके अवार्ड, इनके कृतियाँ, सब आपको मैंने बताया हुआ है। उसके बाद अब देखिए दूसरा प्रश्न क्या है कि फूल कर परब सरहुल और तकर प्रासंगिकता कौन किताबें इंजरायल हके, इंजरायल हके मीन्स किस किताब में प्रकाशित हुआ है यह निबंध, खोरठा निबंध में, खोरठा साहित्यिक निबंध में या अरबी दुइयो और छैयर में। तो दोस्तों इसका उस ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि दोस्तों पहले जो निबंध आती थी, खोरठा निबंध के नाम से एक पुस्तक आती थी डॉक्टर बी एन ओहदार सर के, जिसमें आपको दोस्तों 12 निबंध हुआ करते थे। लेकिन अब जो नई पुस्तक आई है झारखंड झरोखा के प्रकाशन तले, वह खोरठा साहित्यिक निबंध के नाम से आई है। नाम इसका बदल के हो गया खोरठा साहित्यिक निबंध इस पुस्तक का, और इसमें पाँच प्लस जो पाँच निबंध है वह बढ़ गए, यानी कि बारह पाँच सत्रह निबंध हो गए टोटल। तो इस बात को लेकर कंफ्यूज नहीं होना है। अगर ऑप्शन में आपको खोरठा निबंध दिखे तो खोरठा निबंध मारिएगा, खोरठा साहित्यिक निबंध दिखे तो खोरठा साहित्यिक निबंध मारिएगा, दोनों नहीं रहेगा क्योंकि एग्जामिनर इतना नहीं सोचेगा, ठीक है। जो भी क्वेश्चन सेट करो दोनों में से कोई एक देगा, ठीक है। हम लोग इसलिए सोचते हैं क्योंकि हम लोग पढ़ा रहे हैं और आज के जो स्टूडेंट है वो अच्छा से रिसर्च करता है, और मैं चाहता हूँ कि आप अच्छे से रिसर्च करें, आपको ऑथेंटिक कंटेंट मिले तो आपको सारी जानकारियाँ डिटेल में दी जाए। अब दोस्तों जब खोरठा साहित्यिक निबंध पुस्तक है, इससे संबंधित जो है बेसिक जानकारियाँ मैं आपको बताने के मकसद से इससे संबंधित एक क्वेश्चन सेट कर दिया हूँ। तो क्वेश्चन क्या है कि खोरठा साहित्यिक निबंध यानी कि खोरठा निबंध जो पुस्तक है, इससे संबंधित ये मतलब ये किताब लेता है बेमेल छाटा, यानी कि इस किताब से संबंधित जो है कुछ बेमेल चीज़ें, मतलब जो वैसी पंक्ति जो इस किताब से संदर्भित नहीं है उसको आपको छाटना है। आपको जानकारियाँ आपको दी जा रही है, वह जानकारियाँ क्या है। ऑप्शन नंबर ए आपके समझ के, अरे यार नीचे होना। ऑप्शन नंबर ए क्या है कि इसका प्रथम संस्करण 1990 में आया बाय जनजातीय भाषा अकादमी बिहार झारखंड सरकार। चूँकि झारखंड हमारा 2000 में बना तो उससे पहले हम सभी बिहार के अंदर थे। उसके बाद ऑप्शन नंबर बी है कि और झारखंड बनाने के लिए हमारे पूर्वजों ने बहुत मेहनत किया, तो इसका आप श्रेय लें, इसका मतलब ध्यान रखें कि किस प्रकार से हमने झारखंड लिया है तो किस प्रकार से इसका यूज करना है, ठीक है। और अपने जो मतलब लोकल आपके जो पेरेंट्स है, गार्जियन है, लीडर्स हैं, उनका सपोर्ट करें, ठीक है। अब इसका द्वितीय संस्करण 2017 में आया बाय जनजातीय भाषा अकादमी झारखंड सरकार के द्वारा। यह दोनों पॉइंट सही है। अब तीसरा पॉइंट क्या है, तृतीय संस्करण को लेके, जो 2022 में आया झारखंड झरोखा रांची के द्वारा, और इस पुस्तक में इस प्रकाशन हाउस ने इन दोनों जो है फॉर्म को गायब कर दिया है, इसका जानकारी नहीं है मेंशन, उन्होंने प्रथम संस्करण करके लॉन्च किया है। तो हो सकता है कि इस प्रकाशन के द्वारा प्रथम संस्करण है इसलिए इन्होंने प्रथम संस्करण लिखा, लेकिन उससे पहले भी किताब दो बार छप चुकी थी उन्नीस सौ नब्बे दो हज़ार सत्रह में, तो इस बात का आप ख्याल रखें। क्वेश्चन सेट करने वाले लोग इस बात का ख्याल रखेंगे तो आप भी रखिए, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन नंबर डी है लेखक डॉक्टर बी विनोद कुमार। तो दोस्तों यह जो पॉइंट है गलत है, तो यही बेमेल हो जाएगा, क्योंकि इसके जो लेखक है doctor B N Ohdar sir, आप सभी इस बात से अवगत हैं। तो यह जो कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है खोरठा साहित्यिक निबंध या खोरठा निबंध पुस्तक से संबंधित, इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों कि सही मिलान छाटा। Doctor B N Ohdar sir के संबंधित, doctor B N Ohdar sir को मतलब सामने रखते हुए जो जानकारियाँ उसमें से जो बेमेल आपको छाटना है, ठीक है, नहीं सही मिलान आपको छाटना है। ऑप्शन नंबर एक क्या है कि जन्म, doctor B N Ohdar sir का जन्म कब हुआ है, तो 2 सितंबर उन्नीस सौ बावन को चेटर गोसा रामगढ़ में, यह पॉइंट सही है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या है कि इन्होंने एमए कब किया, तो उन्नीस सौ छियासी में, यह पॉइंट भी सही है। इसके अलावा हिंदी में भी उन्होंने एमए किया, उसको देख लीजिएगा, नोट्स में मैंने बताया है। ऑप्शन नंबर सी है खोरठा रत्न से यह कब अवार्डित यानी सम्मानित किए गए, तो उन्नीस सौ तिरानवे में भाषा साहित्य सेवा से संबंधित में मतलब उस क्षेत्र में इनको दिया गया, और उन्नीस सौ तिरानवे से ही, और इस साल बहुत सारे लोगों को खोरठा रत्न दिया गया था, इसी साल से जो खोरठा रत्न की शुरुआत की गई थी, इसको आपको ध्यान में रखना। ऑप्शन नंबर डी है सभे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सभे। ये सारी जानकारियाँ doctor B N Ohdar sir से संबंधित सही है। यह कुछ बेसिक जानकारी थी, बाकी जानकारी लेके इसका पार्ट वन वीडियो देखें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन में मैं पिन कर दूंगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा, या S4G Study4Goals के टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में मैं दोबारा उस लिंक को शेयर करवा दूंगा। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न है दोस्तों कि नदी गिला और समुद्र कछारे जे सभ्यता पोंगाइलक से की कहल, सेकरा के कहल जाए या से की कहलक, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आप देखिए, नदी घाटी सभ्यता, अरण्य सभ्यता संस्कृति, जंगली सभ्यता या मलेच्छ सभ्यता। तो दोस्तों यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि नदी गुला और समुद्र कछारे, यानी कि नदी गुला, नदियों के, नदियों और समुद्रों के किनारे, कछारे मीन्स किनारे, सभ्यता पोंगाइल, पोंगाइलक मीन्स जो विकसित हुआ उस सभ्यता को क्या कहा जाता है, नदी घाटी सभ्यता, अरण्य सभ्यता, जंगली सभ्यता या मलेच्छ सभ्यता। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नदी घाटी सभ्यता, नदियों और समुद्र के किनारे विकसित होने वाली सभ्यता को कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा छठा प्रश्न है दोस्तों कि बोन पहाड़े पोंगाइल सभ्यता कहाँ है। अब जो वैसी सभ्यता जो बोन पहाड़ है, ठीक है, यानी कि जंगल और पहाड़ों में विकसित हुआ, पोंगायल, उस, उसको क्या कहा जाता है? नदी घाटी सभ्यता, अरण्य सभ्यता, पहाड़ी सभ्यता या कोनो नहीं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरण्य सभ्यता संस्कृति कहा जाता है जंगल पहाड़ों में विकसित होने वाली सभ्यता को, जिसमें से झारखंड भी हमारा है। ठीक है, नेक्स्ट सातवां प्रश्न है दोस्तों, ये फूल कर परब सरहुल और तकर प्रासंगिकता निबंध मध्य लेखक कौन गाछ के सड़क के छुअनियार कहलत। नोट्स में मैंने आपको दिया था, जो मैंने बताया था कंपेरिजन वाला। ठीक है, अब ऑप्शन नंबर देखिए, ऑप्शन नंबर ए परास गाछ, ऑप्शन नंबर बी आम, ऑप्शन नंबर सी महुआ, ऑप्शन नंबर डी सखुआ यानी कि सरई। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी सरई। लेखक ने जो सरई, चूंकि जो सरई गाछ होता है, सखुआ गाछ होता है, एकदम लंबा लंबा होता है, ठीक है, और सुडौल होता है, मतलब एक ही साइज में एकदम ऊपर तक, तो इसीलिए इसका जो है मतलब स्वर्ग से जो है इसका तुलना करते हुए लेखक ने बहुत ही अच्छा चित्रण किया। नेक्स्ट अब आठवां प्रश्न देखते हैं कि सेन ते सुसुन कजी गे दुरुंग तिबी थबेड़ी दुमांग सड़ी, ईटा कौन भाषा के गीत हके? यह जो गीत है वह किस भाषा का गीत है? खोरठा, नागपुरी, मुंडारी या भोजपुरी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, यह मुंडारी गीत है। इसका अर्थ मैंने अभी अभी आपको नोट्स में बताया था। नेक्स्ट प्रश्न है नौवां प्रश्न कि झारखंड के एगो प्रमुख और बड़का परब बतावा, या फिर कौन परब झारखंड के प्रमुख और बड़ परब हके? ऑप्शन है करम और सोहराय, टुसु भादो और जतरा सेंद्रा, सरहुल या सभे। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सभे। इन सभी जो पर्व का है जिक्र इस निबंध में मिलता है प्रमुख पर्व के तौर पे। नेक्स्ट अब हमारा दसवां प्रश्न है दोस्तों कि सरहुल पर्व के संताली या संथाली भाषाएं की कहल जाए? सरहुल पर्व को संथाली भाषा में क्या कहा जाता है? खद्दी, बाहा, जाड़कोर या बापोर? तो दोस्तों इसका सही उत्तर जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सरहुल भाषा को यानी कि सरहुल पर्व को है संथाली भाषा में बाहा नाम से जाना जाता है, जिसका अर्थ मैंने अभी अभी आपको बताया फूल। नेक्स्ट हमारा ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों कि सरई के फूल परब सरहुल के भिन्न भिन्न भाषाएं भिन्न भिन्न नामल जाने जाए। ठीक है, यानी कि जो पर्व हमारा सरहुल है इसे विभिन्न विभिन्न भाषाओं में विभिन्न विभिन्न नामों से जाना जाता है, भिन्न भिन्न भाषाओं में भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है। से लेतारे सही मेल छाटा। अब ऑप्शन है मुंडारी भाषा में इसे बा परब कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी है खड़िया में जाड़कोर, ऑप्शन नंबर सी है कुड़ुक में खद्दी और ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। यस, मुंडारी भाषा में सरहुल को, सरहुल पर्व को बा परब कहा जाता है, खड़िया में जाड़कोर, कुड़ुक में खद्दी है। सभी जानकारियाँ सही है, इसको आप एकदम रट लीजिएगा। नेक्स्ट बारहवां प्रश्न है दोस्तों कि ढेर घड़ी झारखंड एक सरहुल पर्व मनाया जाए, मतलब अधिकतर झारखंड में जो सरहुल पर्व है किस किन दिनों में मनाया जाता है आपसे पूछा जा रहा है। चैत बैसाख में, बैसाख जेठ में, जेठ आषाढ़ में या सावन भादों में। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए चैत बैसाख में। चैत बैसाख भी आपको क्लियर किया गया कि चैत में कब, बैसाख में कब, चैत वाले को क्या बोलते हैं, बैसाख वाले को क्या बोलते हैं। हालांकि आगे इससे संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट तेरहवां प्रश्न है कि ईशावास्यमिदं सर्व आचिकंत जगत्या जगत तेन तेतकिन भुजता मार्गशीर्ष धनम।
यह जो है ई हके यह क्या है? खोरठा मंत्र है, ईशोपनिषद का श्लोक है, मुंडारी गीत है या कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ईशोपनिषद का यह एक श्लोक है, यानी कि ईशोपनिषद का पहला श्लोक ही यह है। नेक्स्ट 14वां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड एक पैंत गाँव एक बाहरे एगो छोट मोट बोन ठाव पावा जाए जहाँ सरहुल के पूजा हवे है, ई ठाव सरना कहल जाए। यानी कि झारखंड के प्रत्येक गांव के बाहर एक छोटा मोटा जंगल पाया जाता है जहाँ पे सरहुल का पूजा होता है। इस जंगल, इस स्थान को सरना स्थान कहा जाता है। अब दोस्तों सरना सोबले बेसी कौन गाछ भेटा है? अब आपसे पूछा जा रहा है कि यह जो सरना स्थल यहाँ पे सबसे ज़्यादा कि कौन सा गाछ यानी कि कौन सा पेड़ पाया जाता है, सरई का, महुआ का, आम का या परास का? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, जो सरिये सरई यानी कि सखुआ यानी कि सौरिया रोबस्टा यानी कि साल जो वृक्ष है सबसे ज़्यादा वहाँ पे देखने को मिलता है सरना स्थल में। उसके अलावा कुछ कुछ जो पौधे हैं महुआ का और अन्य पौधे भी देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट 15वां प्रश्न है दोस्तों कि सरना के भिन्न भिन्न भाषाएं भिन्न भिन्न नाम में जाना जाए। सरना को भिन्न भिन्न भाषाओं में भिन्न भिन्न नाम से जाना जाता है। एकर लेतारे सही मेल छाटा। मुंडारी में जायरा या जाहिर जिसका अर्थ होता है पवित्र वनखंड, हो में देसावली जिसका अगेन अर्थ होता है पवित्र वनखंड, खड़िया में जाड़कोर जिसका अर्थ होता है बीज बने कुत्ता सुत्ता के ठाव यानी कि बीज बनने की प्रक्रिया का स्थान। तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो सब है यह सही हो जाएगा, या तीनों जो जानकारियाँ हैं सही है। जो सरना है उसको मुंडारी में जायरा और जाहिर कहा जाता है, हो में देसावली कहा जाता है, खड़िया में जाड़कोर कहा जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट हमारा 16वां प्रश्न। 16वां प्रश्न क्या है कि गाँव एक पहन सरना ठावे सरहुल पूजा करे है जेकर ओजी सर समाज बाटे ले ओकरा कुछ जमीन ज़्यादा देल जाए सेकरा की कहल जाए। ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए डंड कुरुंड, ऑप्शन नंबर बी डाली कटारी, ऑप्शन नंबर सी पनही भूमि, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पनही भूमि। पनही भूमि देखिए, अब जब आप जनजातीय शासन व्यवस्था पढ़िएगा, मैंने पढ़ाया था लाइन बाय लाइन वाले वीडियो में, तो आपको पता चलेगा। जब आप झारखंड के भी पढ़िएगा तब आपको पता चलेगा तो कि खड़िया जनजाति और उरांव जनजाति में जो गांव का जो धार्मिक प्रधान होता है उसको जो ज़मीन दी जाती है, धार्मिक प्रधान को पहन कहा जाता है दोनों जनजातियों में, और उसको जो ज़मीन दी जाती है सरना में पूजा करने के बदले उसे पहनही ज़मीन कहा जाता है। लेकिन मुंडारी में ऐसा नहीं होता। मुंडारी में जो धार्मिक ग्राम प्रधान होता है उसे जो ज़मीन दी जाती है लगान मुक्त ज़मीन, उसे डाली कटारी कहा जाता है। ठीक है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना एग्जामिनेशन में। अगर खोरठा में आपको एग्जामिनेशन में आया प्रश्न तो आपको पनही भूमि के साथ जाना है, क्योंकि लेखक ने पनही भूमि का जिक्र किया। नेक्स्ट 17वां प्रश्न है दोस्तों कि सरहुल पूजा तीन खेड़ी में नेक चार हो गए। ऑप्शंस रूसा बांगरी, सरना पूजा, फुलखुशीर समेत। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। सरहुल के ये जो तीनों, इन तीन खेड़ियों में सरहुल पूजा होता है। अब आइए इससे संबंधित प्रश्न देखते हैं। अब दोस्तों आपका 18वां प्रश्न है कि रूसा या बांगरी दिन के नेक चार लेता है बेमेल छाटा। यह महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रूसा या बांगरी जो दिन होता है सरहुल पूजा के नेक चार का पहला दिन, इससे संबंधित कुछ जानकारी दी जा रही है और इसमें से आपको बेमेल जानकारी यानी कि गलत जानकारी पूछा जा रहा है।
ऑप्शन नंबर एक कि रूसा दिन गाँव के लोग एकदम छुट्टी मनवाते हैं, सही बात है, रूसा दिन एकदम छुट्टी मनाया जाता है। कोनो किसी में के खास करके हार पार करे के, मुई धोती कोड़े के, खेते पानी पटवे के जैसन काम एकदम न करल जाए। किसी भी प्रकार का खास करके हार फार यानी कि हल बैल करने का या फिर धरती कोड़ने का, जमीन कोड़ने का या जमीन पटाने का जो कार्य खास करके नहीं किया जाता है, यानी कि कृषि एग्रीकल्चर रिलेटेड वर्क निषेध होते हैं। ऑप्शन नंबर सी है, यह भी सही बात है, ऐसा होता है। ऑप्शन नंबर सी है कि रूसा के सरहुल पर्व की तैयारी दिन कहा जाए, यह भी पॉइंट सही है। रूसा जो होता है उसे सरहुल पर्व का तैयारी दिन कहा जाता है, क्योंकि इस दिन घर की सफाई वगैरह की जाती है, क्योंकि इसके अगले दिन ही सरना पूजा वाला दिन होता है। ऑप्शन नंबर डी है कि ये दिन पहान और गोड़ायत मिलकर भविष्यवाणी करो, यह पॉइंट गलत है। पहान जो होता है, गोड़ायत तो संदेशवाहक होता है, ठीक है, लेकिन पहान जो है भविष्यवाणी करता है। तो इन सब बातों को आपको ध्यान में रखना है। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह पॉइंट गलत है। बाकी ये तीन जो जानकारियाँ हैं रूसा या बांगरी दिन से नेक से संबंधित बस सही है। उसके बाद उन्नीसवां प्रश्न है दोस्तों कि सरना पूजा दिन नेक चार लेतारे बेमेल छाटा। अब ऑप्शन है इस दिन कोनो प्राकृतिक संकेत के आधार गाँव के पान बरखा बूंदी हवा बसात हानि लाभ और पर पैदावार के भविष्यवाणी करो, यह पॉइंट सही है। जो सरना पूजा वाला दिन होता है इस दिन प्राकृतिक संकेत को ध्यान में रखते हुए उसके आधार पर जो गांव का पहान होता है वह आगामी बरखा बूंदा यानी कि जो वर्षा होती है उसका, या फिर हवा बसात किस प्रकार से हवा बसात चलेगा, क्या इस प्रकार से हानि लाभ होगा, किस प्रकार से पैर पैदावार होगा, पैदावार कैसी रहेगी, इस प्रकार से जुड़ी भविष्यवाणियाँ पहान के द्वारा की जाती है। यह पॉइंट सही है, ऐसा होता है। दूसरा पॉइंट है कि ये रूसा का दोसर दिन हुए, यह भी पॉइंट सही है कि रूसा का अगला दिन ही सरना पूजा वाला दिन होता है। नेक्स्ट तीसरा पॉइंट है कि सरना पूजा के पहले दिन बाद तैयारी दिन कल जाए, यह पॉइंट गलत है। यह सरना पूजा जो होता है वह दूसरा दिन होता है, ठीक है, पहला दिन तो रूसा वाला ही होता है और उसी दिन को तैयारी दिन कहा जाता है, तो यह पॉइंट गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी है कि ई दिन गाँव के लोग सरना ठावे जोड़हत और सरना गाछ वृक्ष के पूजा करत, यह पॉइंट सही है। इस दिन गांव के लोग सरना के सरना स्थान पे जाके जमा होते हैं और पूजा इसका करते हैं। मेरे घर से समीप कुछ ही दूर एक ऐसा जगह है, ठीक है, खेलगांव मतलब स्थान में, ठीक है, वहाँ पे आपको यह देखने को मिलेगा कि एक छोटी सी जंगल है, उसको संरक्षित करके रखा गया, वहाँ पे बहुत सारे सखुआ के पेड़ हैं, ठीक है, और वहाँ पे जो है पूजा किया जाता है, मैंने पूजा होते भी देखी है। तो इससे आप रिलेट करिएगा। नेक्स्ट बीसवां प्रश्न है कि सरना पूजा के तेसरका दिन लेतायरे बेमेल छठा, मतलब सरहुल पूजा के जो तीसरा दिन जो जो चीज़ें होती है वह क्या चीज़ें हैं, यहाँ पे आपको दिया रहा है कि एकरा रूसा या बांगरी कहल जाए तो यह गलत हो जाएगा, यही बेमेल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इस रूसा और बांगरी तो पहले दिन को कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हम देख लेते हैं क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। सरना पूजा का तीसरा का दिन फुलकोसी नेग हो, यानी कि सरना पूजा का जो तीसरा दिन होता है उस नेग को फुलकोसी नेग कहा जाता है। यह पॉइंट सही है। ये दिन पहन एगो नावा सूपे सरे फूल लेके पहनाइन संगे घारे घारे भूले और किसाने के घरे दुराए सरे फूल खोज दो है। इस दिन क्या होता है कि गांव का जो पहन होता है वह पहनाइन अपनी पत्नी के साथ नवा सूप में सरे फूल लेके, नवा सूप में सर सकुआ का फूल लेके घरे घरे सभी घर, कभी किसानों के घर जाता है और वो किसानों के जो घर एक दूरा होता है, घर का बरामदा में जो सरे फूल को खोस देता है, ठीक है, टिका देता है।
ई रीति से पहान और सरहुल के प्रति लोक जीवन का आस्था का प्रतीक पता चला। यह पॉइंट भी सही है, क्योंकि इस दिन मैंने आपको अभी रिसेंटली बताया कि पहान जब आता है तो उसको इज्जत स्वरूप बैठा के उसका पैर धोया जाता है, उस जब उस पानी को अपने घर के छत पे फेंका जाता है। यहाँ छान का जिक्र था क्योंकि गरीबी के दिन में लिखा गया था, ठीक है। आप देख सकते हैं कि कब इसका पहला प्रकाशन आया है। नेक्स्ट इक्कीसवां प्रश्न है दोस्तों कि सुखवल सरई गोटा के सिझा के केकर संग भूंज के लाटा बनाए के खायल जाए। अब इसमें जिक्र किया गया है कि सरई का जो गोटा होता है, जो सखुआ का जो मतलब बीज होता है, उसको खाया जाता है। किस प्रकार से खाया जाता है, तो यहाँ पे जिक्र है, अभी मैं ऑप्शन देख लेता हूँ, महुआ, सरगुज, अरबी दुइयो, कटी कटी कसकुट और गरुआ सोंद वाला मिठाई। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखिए जो सरई गोटा होता है दोस्तों, उसको पहले जो है फुलाया जाता है, ठीक है, पहले उसको सुखाया जाता है, उसके बाद उसको सिझाया जाता है, बॉयल किया जाता है और उसके बाद उसको भूंजा जाता है। और भूंजने के दौरान उसमें महुआ और सरगुज भी मिलाया जाता है, ठीक है। और इससे जो लाटा बनता है, ठीक है, इस गोंदनुमा जो खाद्य पदार्थ बनता है वह किस प्रकार का, वह थोड़ा थोड़ा कंसकुट, थोड़ा थोड़ा कांसा और थोड़ा थोड़ा मीठा महक वाला जो होता है एक मिठाई बन के तैयार हो जाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान का रखना है कि उसमें महुआ और सरगुज मिला के बनाया जाता है और इसे लोग खाते हैं, बहुत ही टेस्टी होता है, ठीक है। मैंने आज तक नहीं खाया लेकिन पढ़ा है कि टेस्टी होता है। नेक्स्ट बाईसवां प्रश्न है दोस्तों कि फूल सरहुल के विशेषता हके। सरहुल पूजा सैर सरई फूल चढ़वल जाहे, ये रांची से लेके और दक्षिण और पूर्व बाटे चैत महीने मनवल जाहे, ए अरबी दुइयो या फूल सरहुल बैसाख महीने मनवल जाए। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या पूछा जा रहा है कि जो फूल सरहुल है इसका विशेषता क्या है। तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर ए भी सही लग रहा है, ऑप्शन नंबर बी भी सही लग रहा है, क्योंकि इसमें फु-, सरे फूल चढ़ा जाता है इसलिए फूल सरहुल कहा जाता है। और यह रांची से लेकर दक्षिण या पूर्व बाटे, यानी कि दक्षिण रांची के नीचे जो पूरा झारखंड है उस क्षेत्र में, ठीक है, यह म-, मनाया जाता है। तो यह भी पॉइंट सही है, तो यह भी दोनों सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट जो तेईसवां प्रश्न है वह फर सरहुल, यानी कि जो फल सरहुल है उससे संबंधित प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। प्रश्न क्या है कि फर सरहुल लेता है सही पाता छाटा, फर सरहुल से संबंधित सही पंक्ति आपको छाटना है। ऑप्शन नंबर ए है कि झारखंड, झारखंड उत्तरी क्षेत्र, झारखंडी उत्तरी क्षेत्र पंद्रह दिन पाछू मानसून प्रभावी हुए है और खेती बाड़ी के बतर कटी देर से बने हैं, सैले सरहुल पूजा फर सरहुल नामे बैसाख महीने मनवल जाए। एकदम सही पॉइंट है। यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि झारखंड का जो उत्तरी क्षेत्र है वहाँ जो मानसून का प्रभाव है पंद्रह दिन पाछू, पंद्रह दिन पीछे होता है, जिस वजह से क्या होता है खेती बाड़ी का जो आसार है, खेती बाड़ी करने की जो उचित चीज़ें हैं वह थोड़ा देर से बनती है, जिस वजह से क्या होता है सरहुल फूल में तब तक जो है सरहुल पेड़ में तब तक फूल लग चुका होता है, फूल फल बन चुका होता है। तो और उस दौरान क्या होता है कि फल अब चढ़ाया जाता है सरहुल पूजा में, तो इसीलिए जो है थोड़ा देर भी हो जाता है। तो बैसाख चैत से बैसाख महीना आ जाता है। तो आप ध्यान में क्या रखें कि जो फर सरहुल है इसमें फल चढ़ाया जाता है और यह बैसाख महीने मनाया जाता है। किस वजह से? तो वो पंद्रह दिन बाद यहाँ पे मानसून आ रहा है। किस क्षेत्र में? तो झारखंड के उत्तरी क्षेत्र में। तो यह पॉइंट सही है। नेक्स्ट दूसरा पॉइंट है दोस्तों कि फर सरहुल घरी सरई फर चढ़वल जाए, यह पॉइंट सही है, अभी मैंने बता दिया। तो ऑप्शन नंबर सी है ए और बी दुई और ऑप्शन नंबर डी है ई झारखंड पठार के दक्षिणी हिस्सा मनाल जाए, यह पॉइंट गलत है। यह झारखंड पठार उत्तरी, झारखंड के उत्तरी क्षेत्र में मनाया जाता है, तो इसको ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ए और बी दुई, ठीक है, ये दोनों पॉइंट इसको आप ध्यान में रख लीजिएगा।
नेक्स्ट अब हम देखते हैं चौबीसवां प्रश्न। चौबीसवां प्रश्न क्या है दोस्तों कि झारखंड क्षेत्र कई रकम के धान खेती भेटा है, एक रकम एक, दो रकम एक, चार रकम एक, एको रकम के ना। इसका संदर्भ रहेगा फूल कर परहुल, फूल कर परब सरहुल और तकर प्रासंगिकता, यह जो निबंध है यह इसका संदर्भ रहेगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो रकम का। किस किस रकम का जो जिक्र था वह कौन कौन सा था, तो मैं यहाँ लिखने की कोशिश करता हूँ। एक बाग था और दूसरा क्या था, रोपनी, ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। यह दो प्रकार के जो है धान खेती का जिक्र किया गया है इस निबंध में डॉक्टर बी एन ओहदार सर के द्वारा। नेक्स्ट पच्चीसवां प्रश्न है दोस्तों कि आषाढ़ महीने हुए वाला रूसा के कहल जाए, वह रूसा जो आषाढ़ महीना में होता है उसे क्या कहा जाता है? पियरकी रूसा, बननभी, हरियरी रूसा या कोनो नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, हरियरी रूसा कहा जाता है आषाढ़ महीना में होने वाले रूसा को। इसके बाद दोनों पर खेती चालू हो जाता है, कार्य चालू हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि धान रोपनी घरी गाँव एक मुद किसान और पहान किसान पहिल बान गाड़े तेकर पेछू दोसर तेसर किसान धान रोपहत, एकरा खाली स्थान कहल जाए, इसे क्या कहा जाता है? हरियरी रूसा, बन्नभी, बांगरी या फुलकोसी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, बन्नभी कहा जाता है इसे। इसे मैंने अभी अभी नोट्स में डिफाइन किया था। नेक्स्ट सत्ताईसवां प्रश्न है दोस्तों कि लेखक डॉक्टर बी एन ओहदार सरना शब्द के जन्म के कल्पना कौन शब्द से करो है? Doctor B N Ohdar sir जो है सरहुल पूजा किस प्रकार से मनाना शुरू की गई होगी, किस प्रकार से प्रकृति में होने वाले बदलावों को देख के झारखंड के जो मूलवासी आदिवासी लोग हैं वह खुश हो गए होंगे, किस प्रकार से उन्होंने कल्पना की होगी कि आगे चल के किस प्रकार से पर्यावरण संकट आएगा, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को ध्यान रखते हुए उन्होंने जो है दूरगामी दृष्टि रखते हुए जो किस प्रकार से चीज़ें सोची होगी, इस सब चीज़ों का जिक्र किया लेखक ने। तो यहाँ पे देखिए आपसे पूछा रहा है कि लेखक ने जो है सरना जो शब्द है इसका जो कल्पना किस शब्द से किया, कि किस शब्द से बना होगा, तो ऑप्शन है सरई, सरनम, सारनाथ और कोनो है। तो उन्हें दोस्तों बौद्ध धर्म से जोड़ते हुए इस जो सरनम गच्छामि से जोड़ते हुए इस सरना को जोड़ा है और वह कहते हैं कि सरनम शब्द से शायद सरना शब्द बना होगा, जहाँ पे सभी लोग आके शरण लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अट्ठाईसवां प्रश्न है दोस्तों कि सब्यसाची जी यानी कि doctor B N Ohdar sir, उनका ही उपनाम है सब्यसाची। सब्यसाची जी परमाणु संकट से भी बेसी भीषण अड़गड़ संकट मानो है। सब्यसाची जी परमाणु संकट से भी जो भीषण संकट किस संकट को मानते हैं? पर्यावरण संकट को, जल संकट को, एलियन हमला को या कोरोना वायरस को? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा पर्यावरण संकट, इन्वायरमेंटल क्राइसिस जो है उसको जो है Sabyasachi ji doctor B N Ohdar sir परमाणु संकट से भी ऊंचे दर्जे का संकट मानते हैं। नेक्स्ट उनतीसवां प्रश्न है दोस्तों कि ओहदार जी सरहुल परब के मानो हत, यानी कि doctor B N Ohdar sir सरहुल परब के मानते, क्या मानते हैं? मर्यादा के परब, सीमा बत्ता के परब, एयर विद्युत और ऑप्शन नंबर डी रसिक के। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मर्यादा का भी पर्व और सीमाबद्धता के पर्व। पहला जो पॉइंट था इस वीडियो का नोट्स का पहला पॉइंट, इसमें मैंने इससे संबंधित चीज़ें अभी अभी आपको बताया कि किस प्रकार से जो है सरना जो स्थान है जैसे जाहिर वगैरह जाड़कोर वगैरह का नाम से जाना जाता है, वह इसी मर्यादा और सीमाबद्धता का जो प्रतीक चिन्ह का जो है परिणाम आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट तीसवा प्रश्न है दोस्तों कि जोदी तोहें एक बछर के बनार बनवात, बनार मीन्स होता है प्लान, ठीक है, योजना अगर बनाते हैं तो धान फसल रोपा। जोदी तोहें 10 बछर के प्लान बनावो हा तो गाछ वृक्ष लगावा। अगर जोदी तोहें 100 बछर के बनार बनावो है तो लोग के शिक्षित करा, गाछ वृक्ष के महत्व बतावा। ये कथनी कौन देश से हक है? यह कथनी इंग्लिश में, देखिए वहाँ पे जो मंदारिन है चाइना का लैंग्वेज उसमें होगा, ठीक है, लेकिन लेखक ने जो इस जो कोट्स है इंग्लिश में पढ़ा हुआ और उसको कन्वर्ट इंग्लिश में लिखा हुआ है निबंध में, उसको लेखक ने जो है स्वयं से खोरठा में भी ट्रांसलेट किया, ठीक है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि यह जो कोट्स है, यह जो स्लोगन है कि अगर आप एक वर्ष का प्लान करना चाहते हैं तो धान लगाएं, 10 साल का प्लान करना चाहते हैं तो गाछ वृक्ष लगाएं, और 100 साल का प्लान करना चाहते हैं तो लोगों को शिक्षित करें, उन्हें एजुकेट करें, उन्हें जानकारियाँ दें, समाज की जानकारियाँ दें, पर्यावरण की जानकारियाँ दें, हेल्थ की जानकारियाँ दें, ठीक है। तो यह जो कोट्स है वह किस देश का कोट्स आपसे पूछा जा रहा है और यह आपका क्वेश्चन ऑफ the day रहेगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके इन चारों देशों में, ठीक है, एक सही देश कमेंट करना है, जिसमें ऑप्शन है पाकिस्तान जो कि हो नहीं सकता है, चीन, अमेरिका या जापान, ठीक है, इनमें से एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो I hope कि आपको यह वीडियो यूजफुल लगी होगी। अगर दोस्तों आपको यह वीडियो यूजफुल लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। देखिए कल ही का मैं एग्जांपल देता हूँ कि देखिए अगर आप इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ साझा नहीं करिएगा तो आप इस सोच में नहीं रहिएगा कि उन्हें ये जानकारी नहीं मिलेगी या वह Study4Goals तक नहीं पहुँच पाएंगे। आपके थ्रू न किसी और के थ्रू, किसी और के साथ सही, वह किसी न किसी प्रकार से S4G Study4Goals से जुड़ जाएंगे। अगर आपके पास मौका है उन्हें Study4Goals में बारे में आप अगर अपने से बताते हैं तो आपको वो याद रखेंगे। इसलिए यह सोचते हुए कि अच्छा कंटेंट हम दोस्तों के साथ साझा नहीं करेंगे, कंपटीशन बढ़ेगा, यह आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी होगी, कोई ना कोई इसे बता देगा, ठीक है, और इस प्रकार से जो है आपकी दोस्ती भी थोड़ी, तो इसको ध्यान में रखते हुए जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप में स्टेटस लगाना है, जहाँ भी साझा कर सकते हैं, जिस भी टेलीग्राम ग्रुप में साझा कर सकते हैं जरूर साझा करें। लेकिन S4G Study4Goals के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन विजिट करके आप S4G Study4Goals का टेलीग्राम, व्हाट्सएप और ऐप के जो लिंक प्राप्त करके वहाँ से जुड़ जाइएगा। और ध्यान रखिएगा कि किसी भी इंस्टाग्राम, देखिए इंस्टाग्राम पे मेरे और रंजीत भैया का जो है अकाउंट है, लेकिन किसी भी सोशल मीडिया के माध्यम से हम किसी भी स्टूडेंट से किसी भी प्रकार का पैसा नहीं लेते हैं। अगर आपको हमारे नाम पे या हमारे नोट्स के नाम पे कोई पैसा मांग रहा है तो फ्रॉड है, उससे बचे। S4G Study4Goals सिर्फ दो चार जो कोर्सेस हैं वह सिर्फ S4G Study4Goals के ऐप पे अवेलेबल है। पैसा सिर्फ ऐप के माध्यम से S4G Study4Goals लेती है, कुछ माइनर पैसा, ठीक है, उसको आप ध्यान में रखना। अगर आपको कोई मैसेज करके पैसा मांगे तो उसे पैसा या कोई भी प्रकार की जानकारी नहीं देनी है। S4G Study4Goals का ऑफिशियल नंबर से अगर आपको मैसेज जाता है, या मेरा जो पर्सनल नंबर है, जो वैसे छात्र जो S4G Study4Goals के शुरुआती दिनों में जुड़ेंगे, जब सिर्फ मैं और रंजीत भैया ही टीचर थे, तो उस दौरान मेरा पर्सनल नंबर साझा होता था, वो नंबर अभी तक आपके पास है, तो उस नंबर से अगर आपको मैसेज जाता है, या फिर S4G Study4Goals का जो ऑफिशियल नंबर जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ eight nine eight six double seven two seven double three. अगर इस नंबर से मैसेज जाता है, जो कि हालांकि जाएगा नहीं, हमारे पास इतने कम लोग हैं कि हम फ़ोन रिसीव तो कर ही नहीं पाते, तो आपको रिटर्न कॉल इधर से और मैसेज कहाँ से जाएगा। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है और अपनी पढ़ाई में समय देना है और इस सब चीज़ों से बचना है, ठीक है। बाद बाकी S4G Study4Goals का जो भी कोर्सेस है, जितना अपडेट हो गया उन चीज़ों को बार बार पढ़े, बाकी चीज़ें निरंतर अपडेट कर दी जाएगी। पेंसिल्स बना के रखें, किताबों को पढ़े, किताबें हमने पहले ही साझा की हुई कि कौन सी किताब आपको पढ़ना है। बाद बाकी किसी प्रकार की और भी जानकारियाँ चाहिए तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, उसे टीम पढ़ लीजिएगी, पढ़ लेगी और उसको जो एग्जीक्यूट करने की पूरी कोशिश हमारे द्वारा टीम S4G के द्वारा की जाएगी। अंततः वीडियो में यहाँ तक अंत तक बने रहने के लिए अगेन बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जोहार झारखंड, जय भारत।